Hello friends, welcome in my YouTube channel Study Bricks. आज हम CTET, UTET, UPTET में पूछे जाने वाले इम्पोर्टेंट टॉपिक फ्रायड का व्यक्तित्व सिद्धांत जो इन्होंने दिया था, फ्रायड पर्सनालिटी थ्योरी जो इन्होंने दी थी, इसको पूरे डिटेल से जानेंगे। तो बने रहें आप वीडियो के एंड तक। चैनल पे नए हैं तो फ्रेंड्स पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रायड क्या थे, ये मनोविश्लेषणवाद के जनक इनको कहा गया है। फ्रायड ने मन की तीन दशाओं का वर्णन किया था, जिसमें इन्होंने मन की तीन अवस्थाएं बताई हैं, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन, जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्शियस, अनकॉन्शियस और प्री कॉन्शियस। इसको हम थोड़ा डिटेल से जानेंगे। व्यक्तित्व संरचना की दृष्टि से फ्रायड ने इड, ईगो, सुपर ईगो को भी महत्व दिया है। जो पर्सनैलिटी होती है उसका जो डेवलपमेंट होता है, उसका जो स्ट्रक्चर होता है, उसको उन्होंने तीन भागों में बांटा। इड जिसको इदम कहा जाता है, ईगो इसको भी अहम कहते हैं, और सुपर ईगो परम अहम होता है। फ्रायड ने के जो सिद्धांत हैं, इसके जो मुख्य प्रत्यय हैं वो है लिबिडो, ऑबिटस ऑपिडस ग्रंथि, स्वमोह और मूल प्रवृत्तियाँ व रक्षात्मक युक्तियाँ आदि जो हैं इनके कॉन्सेप्ट हैं। इनको हम आगे डिटेल से जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। जो इन्होंने तीन अवस्थाएं जो मन की बताई है, सबसे पहले इन्होंने बताया था चेतन अवस्था, इसको हम थोड़ा जानते हैं क्या है ये। मन की जो पहली अवस्था बताई गई है चेतन, जिसको हमने कॉन्शियस कहा। चेतना का जो संबंध होता है वो हमारा वर्तमान से होता है। चेतन मन के आ, कई उदाहरण हम देखते हैं, जैसे हमारे दैनिक जीवन जीवन में मिलते हैं। जैसे हम परीक्षा भवन में क्या करता है, परीक्षार्थी प्रश्नों का उत्तर लिखता है तो वो उसके चेतन मन में जो उसके आंसर उसको याद रहते हैं वो लिखता है। फ्रायड के अनुसार चेतना जो है अचेतन का वह भाग है जो तात्कालिक रूप से या तात्कालिक ज्ञान से संबंधित होता है, जो मतलब उसके प्रेजेंट में उसका साथ दे रहा है, जो उसका जो ज्ञान है वो उसको प्रेजेंट जो उसका टाइम चल रहा है उसमें उसका साथ दे रहा है। जैसे वो कोई काम कर रहा है या कोई प्रोजेक्ट बनाना कुछ भी वो कर रहा है, उसका जो मस्तिष्क उसका काम कर रहा है उसको क्या कहा उन्होंने, कॉन्शियस यानी चेतन कहा। दूसरा जो इन्होंने बताया है मन का प्रकार या मन की जो दशा है वो अनकॉन्शियस, जिसको अचेतन मन कहा गया। फ्रायड के अनुसार मन का सबसे बड़ा भाग अचेतन होता है। जो बड़ा भाग इन्होंने बताया कौन सा, अचेतन होता है। उसने अचेतन मन की तुलना बर्फ के टुकड़े से की है, जिसका अधिकांश भाग जो होता है पानी में डूबा रहता है। जब आप बर्फ़ को पानी में डुबाते हैं तो अधिकांश भाग क्या होता है, डूब जाता है, थोड़ा सा भाग ऊपर रहता है, यह भाग हमें दिखाई नहीं देता। इसी प्रकार बर्फ़ के टुकड़े का जो भाग कम भाग तैरता रहता है उसे हम चेतन कहते हैं, और जो डूबा रहता है उसे हम अचेतन कहते हैं। अचेतन मन में क्या होती है, हमारी कुछ पुरानी यादें होती हैं या कुछ हमारे जो इस तरह के बहुत पुराने जो समय बीत गया उसकी यादें उसमें रहती हैं। कभी-कभी वो जो है चेतन मन में आ जाती हैं। और जो थर्ड वाला इन्होंने बताया अर्ध चेतन यानी प्री कॉन्शियस, यह चेतन अवस्था की ऊपरी सतह होती है। कुछ स्मृतियाँ ऐसी होती हैं जो आसानी से बिना किसी प्रयास के चेतन अवस्था में आ जाती हैं, इन्हें अर्ध चेतन कहते हैं। इन्हें क्या कहेंगे? प्री कॉन्शियस कहते हैं। जैसे जीभ का लड़खड़ा जाना, परिचित नामों को हम भूल जाते हैं, कभी-कभी हमें उसे अच्छे से याद तो रहता है लेकिन वो हमारे मुंह में नहीं आता है, तो वो हमारे किस में रहता है? अर्धचेतन मन में रहता है। या कोई इस तरह की जगह होती है, कुछ यादें होती हैं जो हमें जो है याद करने पे भी अच्छे से नहीं समझ में आती हैं। तो वस्तु को गलत जगह पर रख देना, ये भी क्या होता है? अर्धचेतन मन के कारण होता है। ये सभी क्रियाएं अर्धचेतन मन में आती हैं। और इस प्रकार से फ्रायड ने जो व्यक्तित्व पर्सनैलिटी स्ट्रक्चर है उसकी दृष्टि से फ्रायड ने इद, ईगो और सुपर ईगो को महत्व दिया। इद, इदम क्या होता है, इड क्या होता है, फ्रायड ने जो इड था इसको अधिक महत्व दिया है। या जीवन व मृत्यु दोनों मूल प्रवृत्तियों का इसको केंद्र माना है। इसकी उत्पत्ति कब मानी गई कि जब बच्चे का जन्म होता है और जब तक कि उसमें क्या होती है, इच्छाएं, इच्छाओं की ये जननी माना गया है इदम को। इसे उचित और अनुचित का कुछ ज्ञान नहीं होता है क्योंकि यह आनंद सिद्धांत पर काम करता है, ये सिर्फ प्लेजर प्रिंसिपल पर काम करता है, जिसके कारण इसका मुख्य उद्देश्य केवल आनंद को प्राप्त करना है। इसमें सही गलत का व्यक्ति को कोई भी इसका मतलब नहीं होता है, उसको सिर्फ आनंद प्राप्ति से मतलब होता है। जैसे आजकल देखे होंगे बच्चे क्या करते हैं, मतलब कुछ भी उसको उनको चाहिए उसमें वो ज़रा भी नहीं हिचकते हैं कि ये सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। तो ये हमारा जो है इदम वाला पार्ट होता है। सेकंड इन्होंने बताया है पर्सनैलिटी का अहम, इसको इन्होंने ईगो कहा है। अहम को वास्तविकता सिद्धांत यानी रियलिटी प्रिंसिपल कहा है और यह हमारे व्यवहार पर नियंत्रण करता है, साथ ही हमारी इच्छाओं तथा वास्तविकताओं के बीच संतुलन बनाए रखता है। ये जब हम वयस्क अवस्था में आते हैं, एडल्ट हो जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, अपनी जो इच्छाएं होती हैं और जो वास्तविकताएं उसके बीच में संतुलन बना लेते हैं। अहम का कार्य एक पुल की तरह है जो इद तथा सुपर ईगो के बीच होता है। इसको इन्होंने इड और जो सुपर ईगो है इसके बीच की अवस्था माना है। इसे इन दोनों को मानना होता है। जो बीच वाला होता है ये सुपर ईगो वाली जो थॉट होती है उसको भी मानता है और जो इड वाली थॉट होती है उसको भी मानता है, इसलिए इसे मन का शासक कहा जाता है। और जो थर्ड वाली स्टेज है सुपर ईगो, सुपर ईगो को परम अहम कहा गया है। इसका विकास जो होता है सबसे देर में होता है तथा इसे आदर्शवादी या नैतिकता का सिद्धांत कहते हैं। यह वह शक्ति है जो आदमी को सामाजिक बनाए रखती है। इसी के आधार पर व्यक्ति के अंदर पछतावे की भावना होती है। इसे हम आत्मा की आवाज़ भी कह सकते हैं। जैसे जैसे व्यक्ति की उम्र बढ़ती है इद कमज़ोर होता है, जो प्लेजर प्रिंसिपल है या आनंद का सिद्धांत है वो कमज़ोर हो जाता है तथा सुपर ईगो विकसित हो जाता है। तो फ्रायड ने इन तीनों में संबंध भी बताया है। जो ईद वाली स्टेज होती है ये आपको बच्चों में देखने को मिलेगी, अहम वाली जो स्टेज होती है ईगो वाली ये आपको वयस्क में एडल्ट में देखने को मिलेगी, और जो सुपर ईगो होता है ये आपको प्रौढ़ में देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये था फ्रायड का मनोविश्लेषणवादी व्यक्तित्व सिद्धांत।